हरे कृष्णा, आप सबी को श्री कृष्ण जन्मास्टमी की बहुत बहुत चुपकामना है, एडवांस में ही I hope जन्मास्टमी के दिन ये सारे खिले हुए चेहरे दिखेंगे कैंपस में भी और आप अकेले नहीं आएंगे, आप अपने साथ में और भी बहुत सारे लोगों को लेकर आएंगे ऐसी मेरी आशा है, इससे पहले जन्मास्टमी आए, हम जान तो लें कि जन्मास्टमी का मतलब क्या होता है समय के साथ में हम पाते हैं कि जो हमारे फैस्टिवल्स हैं, जिनके पीछे बहुत बड़ा सिग्निफिकेंस है महत्व है, महत्म है उसका, ओ दीडे दीडे खोता चला जा रहा है कुछ बच्चों से एक बार कुछा बिटा ये बताओ, दीवाली क्या है तो बच्चा बोला दीवाली है, खूब बिठाई खाओ, खूब अठाके खोड़ो बोले बोली क्या है, बोले एक दिन पहले कुछ आज बार जलाओ और अगले करण से खेलो, ये बोली है तो नवरात्र क्या है, बोले डांडिया करभा केला, वो नवरात्र है तो रिच्वल तो है, लेकिन उसके पीछे इस्पिरिट क्या है you know, spirit plus ritual equal to spiritual spiritual minus spirit equal to ritual जैसे हम तिलक लगाते हैं, ये कोई tattoo नहीं है, वहले भाई बिंदास tattoo है, मंदिर में है इसके पीछे क्या है एक, एक spirit है इसके पीछे, एक कारण है इसके पीछे ये दोनों क्या है, ये दोनों है भगवान की चरण, भगवान की चरण कमल है ये इसलिए तिलक लगाने पर एक मंत्र बोला जाता है, ललाटे केशवं ध्याये ओन केशवाये नमहा ये मंत्र होता है, ललाट पर मस्तक पर केशव का क्रिश्न का ध्यान करना और उनके चरण कमलों को धारण करना तो इसके बीचे इस्पिरिट है, समझे रहे हैं, केवल की दिन बर फास्ट करेंगे, कुछ खाएंगे नहीं और क्या गाने उस्थ खाएंगे नहीं तो वह चाय तो पी नहीं पड़ेगी, लैकिन है, दिन बर चाय पिएंगे, टीरी देखेंगे एपिसोड, येस, और बस रात को क्या करना है हमें, कुछ पास तोड़ा बहुत जोबी रिचुवल हमें परफॉंग करना है, अगवान को गही, हाणडी का गेम, ये जनमास्ट मी नहीं है, सारी रिचुवल है ये तो, इसके पीछे एक स्पिरिट है, तो जनमास्ट मी क्यो मराई जाती है, क्यो मराते है जनमास्ट मी, क्रिष्ण भागवान का जनम दिन, एपी बर्थ डे, तो हम थोड़ा समझेंगे अच्छे से क इसा क्या स्पेशल है इस जनमास्ट मी में, इतने लोगों के बर्थ डे आते हैं, तो इस बर्थ डे में ऐसा क्या खास है, तो क्रिष्ण जो है, इससे पहले हम जानें जनमास्ट मी क्या है, उसका पूरा नाम है क्रिष्ण जनमास्ट मी, पहले हम जानें क्रिष्ण के बारे क्यों जन्मास्त में इतनी special है पुरी दुनिया मनाती है जो कि उसके पीछे जो व्यक्ति है कृष्ण वो special है कृष्ण शब्द का मतलब होता है कृष्ण प्लस ना कृटिक कृष्ण का मतलब होता है सर्व आकरशियती कि जो सबी को अपनी ओर क्या करे आकरशित करे कृष्ण करशन आकरशन और अना मतलब जिसको कृष्ण से आकरशन हो गया उसके जीवन में आनंदी आनंद हो गया यदिः कि ये आकरशन है न वो इस दुनिया के अंदर सब जगे अभी आपते हैं इसको हम हटा नहीं सकते attraction को आप में से बहुत से लोगों ने law of attraction सुना होगा पता नहीं वो जो law of attraction बताते हैं खेर वो तो कितना सही है गलत है actually तो वो nonsense है लेकिन ये law of attraction fact है attraction attraction makes the life dynamic इस दुनिया में भी हम पाते हैं अगर आकरशन खतम हो जाएगा तो क्या होगा जो हमारे जीवन में जो भी dynamism है न variety है enjoyment है वो खत्म हो जाएगा तो problem क्या है यहां पर इस दुनिया का हर आकरशन वो क्या है वो क्षणिक है वो क्या है वो क्षणिक है और उस आकरशन की शुरुवाद तो क्या है happiness खुशी सुख यद अग्रे अम्रितो पामा शुरुवाद में इसकी तरह अम्रित की तरह लेकिन समय के साथ में क्या होता है यसे यसे रैपर खुलता है और अंदर में प्रोड़क बाहर निकलता है तो परिणा में विश्यमेवाद समय के साथ में वो आकरशन छीन हो जाता है एक्षणी में एवन अम्रित से वो कड़वाड आजाती है उसके अंदर कहीं भी देख लें इस दुनिया में चाहे आप किसी भी रिलेशन में देख लीजिए स्त्री पुरुष, परिवार में हम देख लें, बेटा, माता, पिता, बच्चे, माता, पिता किसी भी रिलेशन में हम देख लें इस दुनिया में ये प्रिंसिपल हर जगे क्या है? हर जगे लागू है प्रिकि बगवर गीता ने बोला है भी तो आकर्शित होने की टेंडेंसी हमारे अंदर है Yes or no? बस उस आकर्शन की जो टेंडेंसी उसको सही जगे लगाना है तो आकर्शन की टेंडेंसी है आत्मा की अंदर च्योंकि आत्मा जो है उसको वास्तम में जो आकर्शन है शाश्वत आकर्शन और वो भी कितना इन्फाइनाइट वो है उसको किस से जो आत्मा का जो श्रोत है भगवान से इसलिए भगवान के लिए कृष्ण शब्द का प्रयोग किया जाता है तो अगर आप देखें यहाँ कुछ डिटेल में चाहें हाँ पाएंगे इस दुनिया में कोई भी व्यक्ति जो है वो आकरशन का केंद्र बन जाता है यदि उसके पास में कुछ स्पेसिफिक चीजें हो आप देखें जिर भगवान शब्द है ना उसमें दो शब्द है पहला है भगद दूसरा वान तो वान अगर आप देखें संस्क्रिप के अंदर एक होता है उपसर्प एक होता है प्रत्या तो अगर वान प्रत्या लगा दे किसी भी शब्द के पीछे जैसे दनवान बलवान तो धनवान मतलब इसके पास क्या हो? इसके पास क्या हो? धनवान हो, इसके पास क्या हो? बलवान हो इसके पास क्या हो? बलवान हो, येस, तो हम पाएंगे क्या है? वान मतलब जो इसको धारण करता है, तो भगवान मतलब जिसके पास क्या है? भग, भग मतलब ओप्यूलेंस एश्वर्य संपदा वो क्या है शाथ डिपाइं करते हैं छे प्रकार के जो ऑप्यूलेंस है वो यदि किसी के पास में हो तो व्यक्ति क्या बन जाता है आकर्शन का केंद्र बन जाता है हैश्वाल्यश्य समग्रश्य भीर्यश्य शिशाश्रिय व्यान वहिर्यादियोश्चाईवा शट नाम भवितींगणा ये पराशर मुनी विश्णु पुराण में ये डेफिनेशन देते हैं भगवान की छे प्रकार के एश्वर्य वो क्या है पहला है रिच्चनेस धन जिसके पास बहुत ज्यादा रुप्या पैसा होता है हम पाते हैं वो व्यक्ति सभी का अटेंशन ड्रॉ करता है है की नहीं जैसे हमारे कंट्री में माली जीए किसी जगह पर अम्बानी या अडानी को बुलाया जाएगा तो हम पाएंगे सब लोग क्या होंगे उन हजार हजारों के भीड में अपने आप जैसे इस जग्ति की एंट्री होगी सबका ध्यान जाएगा नि जाएगा उस तरफ जाएगा न तो किसी के पास बहुत धन हो वो क्या बन जाता है सेंटर पड्रेक्शन फिर हैं पावर शक्ति किसी के पास बहुत क्या हो पावर रो इंफ्लुएन्स है उसके पास में जैसे प्राइम मिनिस्टर नगरीम्दर मोधी हाला कि वो अढ़ानी अमानी के बरावर उसके पास में क्या नहीं है परसनल बैल्स नहीं है उसके अपनी सेलरी है लेकिन पावर कितनी जाता है एक पार अगर नीज आती है कि भई यहाँ पर मोदी जी आ रहे हैं तो लाकों की फिर लग जाती है तो हम पाते हैं पावर क्या होना यहती है हमको सेंट्र अट्रेक्शन फिर है फेम कोई व्यक्ति बहुत फेमस हो उसका बहुत ज़्यादा यश है बहुत लोग जानते हैं उसको जैसे सेलिबरिटीज फिर देखा है कई फंक्शन्स में भीड को ड्रॉ करने के लिए सिर्फ बुलाने के लिए क्या करते हैं वो लोग एक दो सेलिबरिटी को लेगे आ जाते हैं क्या है उसके पास में क्या है हाँ फेम है उसके पास में बस वो व्यक्ति आ रहा है उसका नाम है लोग अपने आप दोड़े चले आए कोई बहुत फेमस है तो वो भी लोगों के लिए आतर्शन का केंद्र बन जाता है पिर है श्रीहा श्रीहा मतलब ब्यूटी यदि कोई exceptionally beautiful हो कोई बहुत ज़्यादा खूपसूरत हो तो हम पाते हैं naturally हमारा ध्यान उस तरफ जाना ही जाना है आप इसको रोक नहीं सकते इसलिए दुनिया में इतने सारे ब्यूटी कॉंटेस्ट है येस और नो और फिर है ज्यान यदि कोई व्यक्ति बहुत उसको ज्यान है knowledge है जैसे कोई scientist है हम पाते हैं अगर मान लीजिए एक university में एक nobel right scientist आता है nobel prize winner तो क्या होता है अपने आप हजारो students की गिर्ड जुड़ जाती है yes or no या फिर कोई scientist का हम नाम लेकर बोलते है Albert Einstein ने ऐसा बोला है उसका नाम लेकर बोला है मतलब तुरंत हमारे कान पड़े हो जाएंगे Einstein ने बोला है है कि नहीं Einstein ने एक बार एक waiter को ऐसे ही paper फाड़के और ऐसे लिखके दो तीन line लिखके दे दी उसको वो paper recently पता नहीं कहां से मिला पता है वो paper इतना सा slip लाखूं dollars में लोगों ने खरीदा उसको किसने लिखा है किसने लिखा है Einstein ने लिखा है क्या बल ली हुए इतनी slip की लेके कितना attraction है पर अगला है वायराग्यव क्या है enunciation वायराग्यव यदि कोई जगती क्या है यदि कोई जगती उसके पास में सब कुछ है लेकिन वो क्या कर देता है renounce कर देता है छोड़ देता है उन सुक्स भीदाओं को त्याग कर देता है तो भी हम पाते हैं instantly media में न्यूज आती है आती है ने आती है उनके पास इतना कुछ था लेकिन उन्हें उसको क्या कर दिया रिनाउंस कर दिया छोड़ दिया उसको लेकि हम माने या ना माने फिर भी लोगों के अंदर कितना भी कल्यों रेंपेंट हो जाए लेकिन यह जो गैरुवा भगवा वस्त्र है लोगों के अंदर इसके लिए क्यों एक अट्रेक्शन है अटेंशन है क्या कारण है को रुप्या पैसा नहीं है उनके पास में कोई बहुत पावर नहीं है उनके पास में फिर भी लोग क्यों क्यों जाते हैं लोग सादू के पास में जाते हैं लोग यस और नो क्योंकि दो चीजें एक तो ग्यान और उससे बड़ वैराक्यों कितना क्या किया है तो यह अपने आप यक्तियों क्या मना देता है अपने आप यक्ति को आकर्शन का केंद्र मना देता है यह छे प्रकार की चीजें क्या क्या है वो पहला क्या है एश्वर रिच्चनेस धन दूसरा पावर शक्ती पीसरा फेम यश चौथा प्यू ज्यान और शटबा वहरादी लेकिन हम पाएंगे इस दुनिया में ये च्छे की च्छे चीजे एक आदनी के पास नहीं होती अगर किसी के पास बहुत अरबो रुपय हैं तो आप पाएंगी उसके पास में उतनी पावर नहीं होगी जितनी देश के प्राइम मिनिस्टर के पास है उसके पास इतनी beauty नहीं होगी इतना किसी और व्यक्ति के पास में है, उसके पास में इतना ज्यान नहीं होगा, इतना किसी और व्यक्ति के पास में है, तो हम पाते हैं अगर एक सिर्फ छहने से एक भी चीज किसी के पास में है, तो व्यक्ति center of attraction आकर्षन का केंद्र बन जाता है एक वस्तु हो बस सोचिए अगर किसी के पास छे की छे चीजे हो एक व्यक्ति के पास तो व्यक्ति जो है कितना ज्यादा center of attraction होगा यस और नो तो भगवान की परिवाशा वो है जिसके पास ये छे के छे प्रकार के opulence एक व्यक्ति के पास में कितने हैं unlimited कितने हैं unlimited amount में हैं उसे बोलते हैं क्या भगवान और शास्त्रों ने analyze किया है कि क्यों क्रिश्ण को भगवान माना जाए क्योंकि अगर हम देखें क्रिश्ण अगर हम छे क्राइटेरिया में क्या करें उनको हम measure करें तो पहला है richness तो हाला कि वैसे तो भगवान क्रिश्ण ने गीता में भी बोला है कि सर्व लोक महेश्वरम अर्जन तुम्हें जो भी इस दुनिया में लिखता है और इस दुनिया के परें है वो सब मेरा क्रिएट किया हुआ है अहम सरवश्य प्रवगो मत्तह सरवं प्रवडतते सब कुछ मुझसे ही उद्भूत है उद्गम है लेकिन उन्हें ने यहाँ पर आकर क्या किया उसका उसका एक प्रत्यक्ष प्रमान भी दिया कि जब भगवान को लगा कि मत्तुरा में इतना अटैक हो रहा है जरासंद का तो रातों रात उन्होंने क्या क्रिएट किया क्या क्रिएट किया उन्होंने हाँ पुरा एक आईलेंड क्रिएट कर दिया समंदर के बीच में द्वारिका और उस द्वारिका में कैसे महल बनाएं अगर आप उनका वार्णन सुनेंगे जो दिया लिया है शीमत भागवतम में उसमें गोल्ड, डाइमंड, रूबी जुतने भी प्रकार के रत्न होते हैं इस रूम में इतनी लाइट है ना अभी इससे अधिक प्रकाश वहां पर रहता तक इसके कारण केवल रत्नों के कारण और वो उसको बनाने में उनको जैसे दुबई बनाया उन लोगों ने करेक्ट कुछ किलोमेटर का एरिया समंदर के बीच में सालों साल लग गए गरेक्ट नहीं इंस्टेंटली वन नाइट उन्होंने शो किया वगवान ने कि कितनी रिचनेस है तो वहां हम पाते हैं एक सेंपल प्रेजेंट किया वगवान ने कि अन पैरलल रिचनेस का और अगर हम पावर देखते हैं जो कृष्ण है न वो कोई कि मेडिटेशन से बनने वाले भगवान नहीं है एक वार शिलत अभुपाद जो कि हरे कृष्ण आंदुल के संस्तापक आचारे हैं वो बताते हैं अपने लेक्षर में कि जब वो अमेरिका गए तो उन्होंने देखा वाल पोस्टर एक पोस्टर लगा हुआ था और कम एंड मेडिटेट फॉर शिक्स मन्स एवरी डे थर्टी मिनट्स आईये छे महिने के लिए कोर्स करिये मेडिटेशन का and you will become God अब बगवान बन जाओगे तो प्रभुपाज जी बोले हमको ऐसा चीप बगवान नहीं चाहिए हमको वो बगवान चाहिए जो जो शुरू से बगवान है कृष्णा अगर हम देखते हैं कृष्ण को तो उन्होंने जब अवतरे थुवे मादेव की के सामने तो कैसे अब करेद हुए चतुरू स्वरूप में और आने से पहले ही जो भी प्लान था ना सब बता दिया मा को जब अम्मी जन्म के बाद में ये ये करना है आपको ठीक है जब वो छोटे बालक है ये शोदा के घर में तो इतनी बड़ी राक्षसी आती है पूतना इतने सारे देट के आते हैं तो उनको देखके कृष्ण रोते नहीं है ममी बचाओ ऐसे जोते हैं हम पाते हैं एक के बाद एक इतने सारे राक्षसों का वद करते हैं वो ये क्या है क्रिष्ण मतलब manufactured God नहीं है आज की जमाने बहुत सारे manufactured बगवान आगे है क्रिष्णा इस नौट manufactured God क्रिष्णस्तु बगवान स्वयंग वो शुरू से बगवान है संपून भगवान यहै पावर महाभारत के युद्ध में बिना कोई अस्त्रशत्र उठाएं कौन था मैन अब्दा मैच? कौन था? मैन अब्दा सीरीज थे बगवान 18 दन चली न महाभारत की सीरीज 18 दिनों के जो इतने भी मैच हुए 18 क्रिश्णा बिना कोई अस्तर श्तर उठाएगे इस इस दा पावर ऑफ क्रिश्णा फिर है यश अगर हम फेम देखे क्रिश्ण का कोई कंपेरिजन नहीं है फेम के रूपर करेक्ट कौन है जो क्रिश्ण को नहीं जानता है एब्रीवन नोस हर कोई जानता है क्रिश्ण को इंडिया हो चाहिए दुनिया किसी भी कंट्री में चले जाएए क्रिश्णा इस सुप्रीमली फेमस और श्री है मतलब ब्यूटी जो भगवान है man is made in the image of God ये कहा गया Bible में वो करेक्ट है मनुष्ण जो है वो भगवान की image में उनको बनाया गया है कुछ लोग उल्टा सोचते हैं इसे बोलते हैं anthropomorphism मतलब क्योंकि हमारे दो हाथ दो पैर हैं तो हमने कल्पना कर ली भगवान के भी दो हाथ दो पैर होंगे no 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 like father like son क्योंकि पिताजी के दो हाथ दो पैर हैं इसलिए बच्चे के दो हाथ दो पैर हैं समझ रहे हैं क्योंकि भगवान का स्वरूप है भगवान क्या है वो एक व्यक्ति हैं इसलिए हम एक व्यक्ति हैं इसलिए हमारा स्वरूप है क्योंकि भगवान के अंदर भावनाएं हैं, इच्छाएं हैं, इसलिए हमारे अंदर भावनाएं हैं, हमारे अंदर इच्छाएं हैं, क्योंकि भगवान के अंदर टेंडेंसी है, प्रब्रती है, प्रेम करने की, इसलिए हमारे अंदर टेंडेंसी है, प्रेम करने की, क्योंकि हमारे अंदर एक beauty है क्यों है हमारे अंदर beauty क्योंकि भगवान के अंदर beauty है तेकिन इस दुनिया की beauty क्या है इस दुनिया की beauty जो है वो केवल garbage management पर निर्वा करती है ये शरीर क्या है हमारा शरीर क्या है आप देखिए ये केवल हमारी ये चमड़ी है वही चमक मारती है लेकर अगर हम इसके अंदर देखें तो क्या है ये शरीर गंदगी का थेला है इसके अंदर में blood है bones है flesh कोई बहुत अच्छी चीज़ें है कि अगर शरीर के अंदर की एक भी चीच शरीर से बहार आती है तो क्या कहलाती है वो waste yes or no correct ना बट पैकेजिंग ऐसी की है कि ऐसी की है कि पूरी दुनिया पागल है yes or no correct ना बॉलीवुड बताने कभसे गाने बना रहा है सुनेरा बदन हल्दी चंदन नहीं है है भी नहीं चंदन सा बदन कुश्बू तेरा बदन लेकिन भाई इ इसमें कहीं हल्दी चंदन नहीं है अगर इसका हल्दी चंदन बहार आया है तो flush करना पड़ता है correct यह reality है लेकिन क्या बनाया रगवान ने मतलब देखिए आप पहचान नहीं पाते यह क्या है क्योंकि यह fabricated beauty है fabricated क्योंकि इसके अंदर जो आत्मा है ना शरीर के अंदर उ दुनिया के सबसे खूबसूरत व्यक्ति पुरुश या महिला अगर वो आत्मा निकल जाए उसके शरीर से कि कोई यक्ति ना उसकी आखों की उसके चेहरे की उसके शरीर की खूबसूरती सुन्दर पाजी तारीफ नहीं कर सकता yes or no? देखिया आत्मा में सुन्दरता है कि कि आत्मा कृष्ण का अंश है तो कृष्ण जो है वो क्या है सक्चित आनंद विग्रहा वो उनका स्वरूप किसका बना नहीं है बोन्स, ब्लर्ड, स्किन इसका विग्रह नहीं है actually हम लोग भी क्या है सक्चित आनंद, इटर्निटी, नौलेच और प्लिस हम भी क्या है हम भी जो आत्मा है न वो इन्हीं तीन सब्स्टेंस से बनी हुई है लेकन अभी क्या है वो कवर्ड है डकी हुई है शरीर से तो जो क्रिष्ण के लिए शास्त्र कहते है कंदर्पकोटिकमनियः विश्यश शोभं भगवान की सुंदरता इतनी है कि द्वारिका के महलों में क्रिष्ण भगवान अपने रिफ्लेक्शन को देख के पूछते थे अरे ये इतना सुंदर व्यक्ति कौन है मैंने आस तक नहीं देखा तो शास्त्रों ने इतनी प्रशंसा किये भगवान की सुंदरता की अरे लोग यहां मंदिर में आते हैं संडे के दिन हजारों हजार लोग आते हैं सुचिए भगवान के विग्रह का की सुन्दरता को देखकर आप पाएंगे कितना हमारे अंदर कितने भाव उमरते हैं उसको देखकर यस यह क्या है भगवान की ब्यूटी है और फिर बताया दिया है यश ज्ञान अगर हम ज्ञान देखें भगवान का तो उन्होंने ऐसा ज्ञान दिया भगवग गीता का एक सेंपल शो किया उसका ज्ञान का कि पांच जार साल में इस ज्ञान में कोई भी चेंज नहीं हुआ दुनिया का कोई भी knowledge ले लीजिए आप मुझे बताइए दुनिया की एक ऐसी किताब जो की समय के साथ में उसकी popularity बढ़ती जा रही है कोई भूख Harry Potter आज से दस साल पहले best seller दी अभी क्या हालत है उसकी पढ़ते हैं कि हाँ नहीं पता है कितने सारे writers आए उन्होंने books लिखी है लेकिन 10 साल 15 साल 20 साल सौ साल के बाद में क्या होता है वो आओ डिटड हो जाती है yes or no science हम देखें आज से 100 साल पहले कोई theory आती है और हम पाते हैं कि कुछ समय के बाद में उसमें कुछ ना कुछ गलतिया निकल गिया जाती है yes or no लेकर हम पाते हैं बगवत गीता में 5000 साल में कभी अपने आज तक सुना समय के साथ में बड़े बड़े scientists, politicians, scholars किसी ने बोला अरे मैंने गीता में ये गलती पाई ये सुना आपने कभी ऐसा और समय के साथ में बगवत गीता का fame घड़ रहा है कि बढ़ रहा है बढ़ रहा है कहां तो संस्कृत में थी उसके बाद में आज दुनिया की शायदी कोई भाशा हो जिसमें बगवत गीता अबेलेवल नहीं हो समय के साथ बढ़ रहा है ये है अपल दिया है भगवान ने गीता का ज्यान कुरुशेत्र के मैदान में 45 मिनट्स बोलकर बाकि वेद वो क्या है वो भगवान के द्वारा दिया हुआ ज्यान है ये है ये हैं हां इस दर ग्रेटेस्ट नॉलेज़ेबल परसं इन्पाइनेट नॉलेच और अंतिन है वेराज कि अगर हम देखें भगवान कृष्ण को तो आप पाएंगे उन्होंने जब वो कृष्ण के रूप में अवतारित हुए तब भी इसका क्या किया उनुझे इसको शो किया वैराज्जितो महभारत के युद्ध में हालाकि पूरा लेकिरेट कृष्ण को जाता है लेकिन उन् तो हम पाते हैं हर जगे पर हम पाएंगे उन्होंने अपने बक्तों को हर जगे क्रेडिट दिया है उनको आगे रखा है ना कि अपने आपको इवन आज से अगर आप देखें भगवान का यह अवतार है राम अगर हम बैरागी की बात करें तो आज अनाउंस हुआ है अगले दिन अयोध्या की राजा कौन बनेंगे राम सब जगे खुशी चा गई और कल सुबह भगवान तक्या होने वाला राज्या भी शेख और रात्री को पता लगता है कि राम को क्या होगा वनवास हमने इतिहास में सुना है कि बहुत सारे ऐसे ऐसे पुत्र हुए जिन्होंने अपने पिता जी को कहां डाल दिया जेल में डाल दिया भाईयों को मार दिया जा करने के लिए राजा बनने के लिए सुनाएं ना आप लोगोंने बहुत हैं एक कमी नहीं है एक तरफ यह लोग है इनसे इतना इंतजार भी नहीं किया जा रहा है सब्र नहीं किया जा रहा है कि ठीक है भई पिताजी के बाद हमें तो राजा बनना है लेकिन और यहां पर हम पाते हैं जो कोड में लोकल कोड में वहां ने जीता तो कहां जाओंगा हाई कोड माने सुप्रीद पोड जाना पड़ेगा मेरे पिता जी का क्या हो गया है उनका किसी ने ब्रेन वाश कर दिया हम नहीं पाते उन्होंने पोई लॉयर अपॉइंट नहीं किया केस लड़ने के लिए ये जो सीता जी जो हैं जब अशोव वाटिका से आती है तो बगवान राम बोलते हैं कि सीता अब तुम स्वतंत्र हो तुमको जहां जाना है वहां जा सकती हो मैंने ये युद्ध केवल तुमारे लिए नहीं किया ये भर युद्ध था ऐसा नहीं कि मुझे तुम से बहुत अट्रेक्शन है कि तुम मेरी पत्नी हो इसलिए नहीं वहां पर ही भगवान ने जो शो किया वो क्या था वैराग्य ओपुलेंस अप्रेनसियेशन तो इस प्रकार से ऐसे भगवान कृष्ण जो है कल्योद में अफतरित होते हैं चयितन्य महाप्रगो के रूप में और सन्यास ग्रहन करते हैं जो सब चीजों के स्वामी है वो सबtó स्थियार कर सन्यास ले रहे हैं ये है वैराग्य तो ये छे चीजे जिसके पास में हैं, एक व्यक्ति के पास में हैं, वो भी इन्फाइनेट उसे बोलते हैं भगवान, इसलिए श्रीमत भागवतम में बोला गया है, क्रिश्टन सुतू भगवान स्वयम, क्या बोला गया है? भगवान के अनेक अनेक अवतारों का वर्णन आता है, और उसमें अन्त में ये श्लोक आता है, जितने भी अवतारों का वर्णन हुआ है, मत्स, कूर्व, नर्शिंग, वराहा, राम, परशुराम, बुद्धा, कल्की, सब का वर्णन आया है उसमें, भागवतम के प्रथम इस वो अवतार नहीं है वो अवतारी है वो सारे अवतारों के श्रोत हैं क्योंकि इश्वरहा परमह कृष्णहा ब्रह्म समिता कहती है तो कृष्ण है वो कौन है वो परमीश्वर है पूर्पुशुत्तम है कौन? कृष्ण सच्चिदानन्द विग्रहा अनादिरादिर गोविंदा सर्व कार्ण कार्ण वो क्या है? भगवान कृष्ण की हमें तुल्ना किसे नहीं करनी है? अनेक अनेक जो अन्य देवी देवता है उनसे नहीं करनी है देवताई समत्वेनाइवदीक्षेता सापाशन्दी भवेद्रुवं यदि कोई कृष्ण को किसके बरावर मानता है? कृष्ण नारायन है विष्णू को किसके बरावर? कि भई वो ब्रह्मा और शिव के बरावर हैं देखे यहाँ पर किसी के सेंटिमेंट से भावनाओं को हर्ट करने भी बात नहीं है यह शास्त्र कह रहा है वो बताया जा रहा है आना पर कि हमें उन्हें जो इतने पावरफुल भगवान शिव, भगवान प्रह्मा उनके बरावर भी नहीं मानना समत्वेना समत्व, समान मानना यदि हम मानते हैं यह भी अपने आप में एक प्रकार का क्या है यह भी अपने आप में एक प्रकार का पाशन भी मतलब यह एथीजम बोला गया है इंडिया ने बहुत फेमस है, यह सब ही एक है सब बराबर है किसी कोई मान दो नो अगर हम शास्त्र पढ़ेंगे ते उसके अंदर crystal clear understanding है उसमें कोई ब्रहमित होने की बात नहीं है क्योंकि हमें कभी पढ़ाया ही नहीं गया बताया ही नहीं कि हमको कभी तो बहुत से लोग अभी दुरभाग है कल्योग में कल्योग में लोग किसी को भी बना देते हैं नहीं यही कृष्ण है यही राम है हां यही शिव है बहुत बहुरुपिया है भाई वो आदमी उसी को कृष्ण बना दिया है उसी को राम बना दिया उसी को शिव बना दिया हां शास्त्रों से हमें collaborate करना है भई यह तोड़ी यह किसी भी व्यक्तिय जा करें हम उसका statue बना दें मंदिर बना दें और famous कर दें बहुत सारी लोग आना start हो जाएं फिर इसको कहां बिढ़ा दो आप बोले एक कोब्रा बिढ़ा दिया साथ एक कोब्रा कि है कर योग में इतने सारे फ्रॉड लोग हैं अपने आपको भगवान भुशिक कर दिया है और लोग जा रहे हैं वहां पर आँख बंद करके जा रहे हैं वहां पर अपना माता पटक रहे हैं वहां पर जाके क्योंकि हम शास्त नहीं पढ़ते हैं कुछ लोगों ने तो एव कितने दुर्भागी की वाद बताई कि नारायन के भी स्वामी यहां पर बैठे हुए है शास्त्र कह रहे है भई नारायन के समान, ब्रह्मा और शिव को मानना भी एक प्रकार का नास्तिक वाद है पाशंडी है और यहां क्या बोल दिया इनारायन के भी स्वामी है तो कि हमें शास्त्र नहीं पढ़ते इसलिए का जानना जरूरी है जो कृष्ण है मैं नहीं कह रहा हूँ इश्वरहा परमहा कृष्णहा यहां तक कि जो विष्णू है वो कृष्ण के एक्सपेंशन है समझ ये कैसे विष्णू और कृष्ण क्या है भगवान जब अपने आपिस में होते है तो कहलाते है विष्णू और जब घर पे होते हैं तो कहलाते हैं कृष्ण जैसे एक high court judge है वो judge bench पे बैठा हुआ है तो bench पे बैठा हुआ है सब लोग क्या योलाते है माई लाव माली जे उसका नाम रोहित है सपोस तो इसको कोई कोट में उसको रोहित कहके नहीं बुला सकता चाहे उसके रिलेटिव हो, उसके फादर हो कोई भी हो अब वो घर पे आता है घर पे आके बैठता है सोफे पर कोट में उसके लिए पानी लाने के लिए अटेंटेंट है घर पे आके बैठता है तो सो क्या कीड बुलाएंगे वाणी में उसके पिताजी गर आए नाम से बुलाएंगे अब फानी लेके आऊ वाएप बoka Settings subscribe वांकिं में कियाकर ऊ के नहीं बोल सकते हैं ना अरि वह हई है को जग हिए लेकिन जब वो कहां पर अपने ऑफिस में तो क्या भाव है उसका कौन सा भाव है और रेवलेंस सम्मान इसे बोलते एश्वर्य भाव क्या कोई भी उससे मजाब नहीं कर सकता कर सकता है कि नहीं कर सकता लेकिन घर पर वो घर पर आया बैटा तो चोटा सा पोता आता है दादा जी आप गोड़ा वनों मुझे पैटना है आपके उर्पर सावारी करनी है करेंट ना वच्चे खेल रहा है तो वहीं जब घर पर आता है तो उसका मादुर्य भाव है क्या भाव है मादुर्य भाव लविंग दोनों में से आपिस में और घर में एक व्यक्ति को सहजता या पूर्णता कहां महसुस होती है कहां होती महसुस एक व्यक्ति अपने आपको कहां पे अधिक सहज और अधिक पूर्ण महसुस करता है घर पे की आपिस में घर में है कि ने तभी तब चुट्टिया डूनते हैं भई घर पे टाइम बताएंगे समझ में आया आपके जब कृष्ण है जब ओफिस जाते हैं तो क्या पहनते हैं ओफिस वाला सूट पहनते हैं तो दो हाथ और हैं उसमें शंक चक्र पद्म गदा ओफिस जाना है ना कमांड करना है वहाँ पे क्या कहलाते हैं क्रिष्ण ओफिस में विष्णू और जब जब कहां आते हैं घर आते हैं तो क्या बन जाते हैं क्रिष्ण एकदाम कूल उनके मित्र उनके कंदे में हाद रख सकते हैं उनकी माता उनको डाट सकती है जो गोपिया है उनसे मजाब कर सकती है लेकिन विश्नु से नहीं कर सकते हो जा रहे विश्नु से कोई भी हासी मजाब नहीं कर सकता समझाएं आपके क्रिश्न और विश्नु क्या है ये शास्त्र कहते हैं क्रिश्न क्या है वो उन पुर्शोत्तम भगवान है जब अपनी कुछ कलाओं को छिपा लेते हैं जैसे जब वो राम के रूप में अवतरित हुए तो उन्हें छिपाना पड़ा अपनी कुछ कलाओं को इसलिए आप पाएंगे भगवान राम जो पाएंगे कि बहुत कोई जोकिंग एक्टिविटी प्रा क्या है सीरियस मारने के रहें बात अअपनी इच्छा है जो करना है कोई टेंशनी लोग क्या बोलेंगे रन छोड़ के भाग गए फिर भी क्या कहला है रन छोड़ पूजा हो रही है इस दुनिया में कोई सैनेक रन छोड़ के भाग जाए और उसको दिया जादा पाराम वीर्चक्र होता है क्या ऐसा नहीं होता है न समझाए हमारे भगवान में क्या बरते इस दुनिया में कोई चोरी करता है तो क्या होता है उसको क्या मिलता है सज्या मिलती है है की नहीं और भगवान में चोरी की तो क्या कहला है माखन चोर हजारों गाने है पूजा ओर रही हैं की माखन चोर तो समझे ये है भगवान इसलिए कृष्ण स्टू भगवान स्वयं वही कृष्ण वो क्या करते हैं वो decide करते हैं अपने धाम से कहां आना इस बहुतिक जगत में आना जब वो ऐसा decision लेते हैं इसे बोलते हैं अवतरण तो वो है जन्मास्टमी का दिन इसलिए ये important है कौन व्यक्ति आ रहा है समझे तो कई बार बहुत से लोग प्रश्ण करते हैं कि मैं ये भगवान का उतरण नहीं हुता भगवान को अप्तरित होंगे भगवान के पास कमी है क्या आपने बहुत सारे एजेंट्स हैं उनके मिनिस्टर होंगे और किसी को बेज़ते हैं इतना बड़ा आद्मी क्यों आएगा कुछ रिलिजन्स में तो वो अब्जेक्शन करते हैं कि नहीं नहीं केवल भगवान के मेसेंजर आ सकते हैं बगवान नहीं आते हैं कि तो एक बार अकबर और वीरवल के वीच में बाते हो रही ही लएक धागवान है सकंटा ओका सकते हैं इस पर क्लीं कि वहां को ँब नहीं आना चाहिए ना जरौत क्या है इतने इतने सारे लोग कselves होंगे उनके पास में पावर्फुन लोग उनको बेजदेस दुनिया में तो बिर्वन ने समझाने की खोशिश की लेकिन अकबर के पल्ले नहीं पड़ी बात वोले कोई बात नहीं जहां बना आपको समझाएंगे मौका आने दीजिए तो उन्होंने बुला बात्शाव को बोला कि आप एक काम करिए हम अगले हफते में हमने एक नौका बिहार अरेंज किया है बोट राइड जो हमारे महल का जो सरोवर है पॉंड वहाँ पर हम लोग बोट राइडिंग करेंगे तो सब्यों को बलाईए है आपकी फैमिली होनी चाहिए सब लोग होगे तो एक बोल्ड में क्या कि एक बोल्ड में सारे कि सारे अकबर बीर और जो मिनिस्टर थे वो बैटे होगे थे सरी पूरश दूसरी बोल्ड में जितना भी महिलाएं थी वो बैटे होगे थे अब बोल्ड राइडिंग चल रही थी म्यूजिक वाज गॉइंग आन और अकबर जो हैं उनका सबस्य चोटा बच्चा था ना इनकी एक रानी की गोद में था वो और अच्छा वाग समय बजर गया और क्या हुआ थोड़ी देर बार में वो बच्चा उस रानी की गोद से हाथ से फिसल के पानी में गिर गया और जैसे एंडवर ने देखा उसमें बिना कुछ सोचे सम्झे छमांग लगानी तुरं तेढ़ती हुए गया तुरं अधाया बच्चे को जब उठाया तो पाया हुh बो तो क्या है वह के बट्र्ला है वह क्या है स्टैच्व पुत्ला है एक बच्चा नहीं है किस ने किया ऐसा मचा उन रानियों ने इंडिकेट किया बीरबल भीरबल तो मतला उसको लगा नहीं रही बीरबल मतलगी बुद्धी माना आदनी कुछ सिखाने के लिए किया होगा महाराज एक बात बताईए आपके बगल में इतने बढ़िया बढ़िया rescue team के लोग थे जो आपसे 10 गुना export है तेहरने में बचाने में हम ministers थे soldiers थे आप क्यों कुदे महाराज आप बोलते कुदो बचा के लेज़ाओ बच्छे आप क्यों कुदे मेरा बंचा है बस ऐसे ही शास्त्र बताते हैं भगवान नाम उनके प्रेम के वशीबूत होकर उनके प्रेम के वशीबूत होकर भगवान आते हैं जब आते हैं तो फिर side by side थोड़ा आए है तो ऐसे एक movie होती है एक movie में action scene भी होता है fight भी होती है but action scene से ज़्यादा action scene है loving scene है correct तो हम पाते हैं कि जो hero है उसको fight करना है लेकिन fighting is not primary correct जो movie के अंदर जो love story है ना वो primary उसके side by side थोड़ा बत fight भी है कोई villain भी है उसको भी थोड़ा बत पीटना है वो primary नहीं है primary क्यों होता है love story ऐसे ही भगवान और भगवान के बगतों के बीद जो frame है उसके वशिबूत होकर भगवान अप्तरेद होते हैं और side by side आये ही हैं तो चलो भई तोड़े धोज जो भी दानव है न उनको भी ठिकाई लगा देते हैं चलो भई कंस को जरासंद को रावण को फोड़ा इंदी में पटाई कर देते हैं उसके अशुप्स भगवान यहां आते हैं बतों के वाशिवूत होकर और दूसरा भगवान यहां आए जब वो क्या करते हैं क्रिया कलाब करते हैं लीलाय करते हैं एक अधरे टंडेंसी है सभी के अंदर्ichen सबी लोग कोई नहीं कोई स्टोरी से अट्रेक्ट होते हैं आप मूवी देखने क्यों जाते हैं क्योंकि उसके अंदर क्या है अलग-अलग हमारे emotion satisfied होंगे उसमें एक स्टोरी का एक हिस्सा क्या है loving relationship दूसरा हिस्सा क्या है fight तीसरा हिस्सा क्या है suspense अलग-अलग पाएंगे चौता हिस्सा क्या है dance music आप भगवान की दीला हैं देखिए सारी चीज़ें उसके अंदर अगर romantic portion देखें तो क्रिश्न दीला से ज़्यादा romantic loving portion आपको कहीं नहीं मिलेगा यस और न अगर हम action देखें अगर हम क्या देखें fight and action तो आपको ऐसी fight ऐसा action आप चाहे महामारत देख लीजिए आप चाहे भगवान का कोई भी death को मारना देख लीजिए हां वो क्या है so wonderful आप शास्त्र पढ़ेंगे उसमें एक एक description दिया रहा है भगवान ने इस death को कैसे मारा उसको कैसे मारा हम पायेंगे जितने भी चीजे हमारे अंदर tendency हैं उनसे attract होने की वो सारी किस्में हैं भगवान की लीलाओं में वो विद्धिमान हैं तो ताकि हम क्या करें जो कि हम क्या हैं अभी हम इस दुनियादारी की क्यों से अट्रेक्ट हो रहे हैं और इस दुनिया में अगर अगर अट्रेक्ट होंगे तो वो हमारे बंधन का कारण मनेगा लेकिन यदि भगवान से हमें अट्रेक्शन होगा तो क्या होगा वो हमारी मु सब्सक्राइब 4.789 अध्यायसन का चार। उसमें अगवान कहते हैं ये बात कि सम्भवामी आत्नमायया अजो अपीसन अव्यया आत्मा हाला कि मैं अजन्मा हूँ लेकिन फिर भी मैं क्या होता हूँ मैं अपनी इच्छा से यहां पर आता हूँ क्या करने के लिए हम सभी को आ आकर्षित हो रहे हो वो टेंप्ररी आकर्षन है अगर आपको आकर्षन किस से हो जाएगा भगवान से हो जाएगा तो हम भगवत धाम जाने के इस दुनिया में जो हम जन्म जन्मांतरों के चक्कर लगा रहे हैं उससे हम बहार निकल सकते हैं और जो भगवान का धाम है सक् अप्तरित होते हैं इसलिए कृष्ण को साधार मनुष्य नहीं मानना जब इस दुनिया में वो आते हैं जैसे आचारे समझाते हैं कि एक बार गवर्नर वो है वो जो स्टेट है ना उसकी जेल में जाता है कैदियों से मिलने के लिए उनके साथ 3-4 घंटे बिताने के लिए ता करेंगे कि भाई क्या करो भाए बाहर निकलो यहान से कैदी साथ 3 लुए गवर्नर गया जैल के अंदर और वहां जब गया तो कुछ केंदी बात कर रहे हैं पर घवार्नर भी आगया अपने साथ है ये दो підव्या और ऑप तेट पर आदिए तेर क्या सईये conclusion यह बाला नहीं फरक्या है फरक्या है वो अपनी इच्छा से आया है अपनी इच्छा चला जाएगा समझें और जो क्या दी है वो वो हाँ हमको फोर्स किया गया यहां आने के लिए वैसे ही हम अपनी इच्छा से नहीं आते हैं हमको तो फोर्स किया गया यहां आने को क्योंकि कुछ कलती है उसकी ऐसे ही कुछ mistake है शिकारण हमें यह बहुत एक शरी लेना पड़ा तो भगवान यहां आते हैं हमको क्या करने के लिए convince करने के लिए आकरशित करने के लिए तो भगवान का जन्म है, लोग बोलेंगे नहीं नहीं, ये क्रिष्ण भी तो, ये क्रिष्ण भी तो क्या है, अरे देव की गर्व सी तो हुए क्रिष्ण का जन्म, ये बोलते हैं लोग, अरे क्रिष्ण के जिए तो माता पिता थे, भगवान कैसे हो गए, बोलते हैं लोग इसी कुल में जनम लेते हैं यदु कुल में यदु वंच में या फिर रभु वंच में यह ऐसे हैं यह सूरज है सूरज इस्ट पूर्दिशा से तो क्या जो इस्ट है वो सूरज की मां हो गई गया नहीं ना सूरज की इच्छा है वही वो इस्ट से आगा है इस्ट का इंपॉर्टेंस सूरी के कारण है ना कि सूरी का इंपॉर्टेंस इस्ट के कारण एक और एक्जम्पल आता है जैसे आगर आप कभी द्वारिका गए हो या फिर कोई भी जगनात्पुरी गए हो किसी भी ओशियन के आप कहां जाएंगे बीच पर जाएंगे समुद्र के किनारे में जाएए अगर शाम के समय आप पाते हैं कि जो चंद्रमा है ना सूरस तो धल रहा है और चंद्रमा है वो उग रहा है और ऐसा है डिरेक्शन ऐसा है कि माली जी चंद्रमा उग रहा है और कहां से समुद्र के अंदर से चंद्रमा बहार निकल रहा है तो देखा है अपने ऐसा ऐसा लगता है कि चंद्रमा कहां से बहार आया है समुद्र के अंदर चंद् करें साइज में समुद्र का साइज और चंद्रमा का साइज कितना फ़र्ग है कितना फ़र्ग इंफाइण यह सौर लॉर मिया घ्राबचन के अंदर एक इस प्र WATसे और्पन हो रहा है चंद्रमा गर्व सिंदू हरे इंदू शब्द आता है वैसे ही मा देवकी के गर्व से जब कौन अत्पन होते हैं क्रिश्ण कैसा है जैसे समोध्र के गर्व से कौन अत्पन होता है चंद्रमा इंदू इंदू मतलब चंद्रमा जो हरी है वो चंद्रमा की तरह है और जो भी मा को स्विकार कर रहे हैं, उनका गर्व किसकी तरह है, समुद्र की तरह है, गर्व सिंदू, सिंदू मतलब समुद्र, समझे भगवान जो हैं, इसलिए उनके जन्म कर्म जो हैं, उनको समझना आसान नहीं है, जन्म कर्म चा मे दिव्यम एवं योवेति तत्वतहा, इसलिए क्या करना है भगवान के जन्म और भगवान के कर्मों को समझने के लिए हमें हमें एक प्रामानिक आध्यात्मिक गुरु उनका सानिदि द्रिनेट करना होगा तब जाकर उसमझ सकते हैं क्या होगा हम क्रिष्ण को भी हम हमारे यसर रखती समझ लेंगे इसलिए भगवान कहते भी है अवजानंति मां मूढा मानुश्यम्तन माष्रितम जो लोग ऐसा बोलते हैं कि क्रिष्ण तो साधार जक्ती है या फिर ये क्या है कुछ योग साधना करके क्या बन गए योगेश्वर बन गए उसलोग कहते हैं अरे जो क्रिष्ण है उन्होंने क्या किया उन्होंने अपना पूरा पूटेंशल पहचान लिया जिस दिन हम भी अपना कम्प्लीट पूटेंशल पहचान लेंगे हम भी क्या बन जाएंगे कृष्ण बन जाएंगे, नहीं ऐसा नहीं भगवान कह रहे हैं, मूडा ऐसा मूर्ग बोलता है कि मैं क्या हूँ, मैं भी एक साधारण जगती हूँ, नहीं कृष्ण जो है वो हमेशा से भगवान है तो इसलिए सारी शास्त्रों ने asynchronously एक साथ विकार किया है इवन आचारियों ने बोला है शंकराचारी बोलते हैं सा भगवान स्वयम क्रिष्ण वो भगवान कौन है भगवान है, वो स्वयम भगवान क्रिष्ण है ऐसे जो क्रिष्ण है वो अव्तरित होते हैं, कब? जब ब्रह्मा की एक दिन में वो एक बार अवतरित होते हैं यानि यह जन्मास्ट में कितना important festival आप समझिएगा ब्रह्मा की एक दिन कितना वड़ा है ब्रह्मा का यह चार यूग है ना सत्य यूग, त्रेता यूग, द्वापर यूग, कल यूग, चार यूग इनका एक साइकल वो कहलाता है महायूग, क्या कहलाता है महायूग एक साइकल पूरा हो गया, फिर दूसरा साइकल, तीसरा साइकल ऐसे जब एक हजार साइकल पूरे जाते हैं तब ब्रह्मा के बारे घंटे पूरे होते हैं, कितने? 12 जंटे सत्य यूग जो है उसकी अवदी है 4,32,000 साल कितनी है इसका दुगना है द्वापरियो कितना हो गया बताईए कितना हो गया इसका तीन गुना है क्रेटा यूग कितना हो गया कितना हो गया 12,96,000 और 4 गुना है सत्य यूग कितना हो गया 17,58,000 17,28,000 तो चारो योगों को count करेंगे कितना आएगा करिए maths फटाफट गणित में ही तो हमारी भैक आई दिया आप कैसी बात करें गणित में पास ही नहीं हो कितना होगे 43,500,000, 43,20,000 ये एक ही महायोग है एक निकल जाए, दूसरा निकल जाए, की सरा निकल जाए कितने निकल जाए, अजार तब ब्रह्मा के क्या है, 12 गंटे ये मैंने क्या रहोगा गीता कह रही है सहस्त्रयोग पर्यान्तम अहारयत प्रह्मोनों विदू तो ब्रह्मा के 12 जंटे हैं इसमें शृष्टी रहती है अगले 12 जंटे ब्रह्मा की नाइट उसमें शृष्टी नहीं रहती है तो ये ब्रह्मा जी का दिन है न एक दिन ब्रह्मा जी के एक दिन में भगवान कृष्ण एक बार आते हैं बस कितनी बार एक बार इस दर्थी बा यानि कितने सालों में 43,20,000 into 1000 लगाई मैंक्स लगाई भई कितना हो गया 4.32 billion years चार अरफ 22 करोण वर्ष उसमें एक बार कृष्ण आउतरित होते हैं और वो अभी कब हुए थे आज से 5000 साल पहले तो हम लोग कितने फॉर्चुनेट हैं Yes or No? Correct? कितने फॉर्चुनेट हैं हम लोग Once ब्रह्मा के एक दिन में एक बार आते हैं क्यों? क्योंकि एक ब्रह्मांड है ऐसे अनगनत ब्रह्मांड है कृष्ण को हर ब्रह्मांड में जाना है जैसे सूरज है ना जो सूर्य है प्रशन करते हैं नहीं नहीं क्रिष्ण भगवान कैसे हो गए? क्रिष्ण तो द्वापर यूग में आये थे ना द्वापर यूग से पहले कौन भगवान था? है की नहीं? Yes or No? समझे जैसे सूर्य है अभी आप बाहर जाएंगे अभी आठ बजने बाले हैं हमको सूर्य विजिवल होगा क्या? नहीं होगा विजिवल, correct? इसका मतलब क्या सूर्य जो है वो आकाश में है की नहीं? है हमें विजिवल नहीं है, correct? समझना है आपको हमें नहीं देख रहा है लेकिन कहीं और क्या है सूर्य विजिवल है, correct? वही सूर्य इस समय पर हमारे यहां पर विजिवल नहीं है कहीं पर विजिवल होगा और सुबह के 6 बजने होंगे वही सूर्य कहीं पर सुबह के 7 बजने होंगे कहीं पर दोपर के 12 बजने होंगे कहीं पर शाम के पांच बजरे होंगे यस और नो वही सूरिय और कहीं पर रात्री है तो जैसे अर्थ घूमती है जैसे जैसे अर्थ घूमती है सेम सूरिय अलग-अलग तरीके से दिखाई देता है हमें दिखी नहीं रहा है लेकिन कहीं पर उखता हुआ दिख रहा है तो कहीं पर meridian यानि एकदम तपता हुआ दिख रहा है और कहीं पर अस्त होता हुआ दिख रहा है वैसे ही जब काल चक्र घूमता है जब एक समय आता है काल चक्र में जैसे अर्थ घूमेगी रोटेٹ करेगी तो हमें कल सुगर क्या दिखाई देगा सूरच, सूरच तो वहीपर है न किया ऐसा कल सूरच का जनम होगा ऐसा तो नहीं है कल सुवा सूरज का जनम होगा नहीं है ना जब कार्चक्र भूंता है तो क्या होगा एक फिक्स समय आने पर क्रिष्ण हमेशा है हमें क्या होगा उनका जन्म आबिर्भाव विजीवन होगा क्रिष्ण हमेशा से भगवान ऐसा नहीं कि द्वापर यूग में क्रिष्ण अवतरित हुए वो जब कार्चक्र ऐसे भूंता है कि ब्रह्मा के एक दिन में वो विशेष समय आता है जब क्रिष्ण हमको विजीवन होने हैं तो हमें लगता है कि भगवान का जन्म होगा और करदी को छोड़ दिया यह क्रिष्ण जो है वो इस प्रकार से अवतरित होते हैं तो हम सोच सकते हैं जन्मास्ट मी कितना पास्तो साल पहले पुने अवतरित होते हैं श्री चैतन्य महात्रव के रूप में वैराध्य विद्या रिजबक्ति योगा शिक्षात्मी का पुरुशा पुराना अपने आचरण से बक्ति सिखाने के लिए स्वयान कृष्ण जा करते हैं वो अवतरित होते हैं और संकीरतन आंदोरं का शुबारंब करते हैं कि भाई कि जो कल्यूग है इसके अंदर एक ही आध्यात्मिक प्रक्विया प्रभावशाली होगी वो क्या है भगवान के नाम हरे प्रिष्ण हरे प्रिष्ण हरे प्रिष्ण हरे प्रिष्ण हरे राम हरे राम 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 हर तो वो क्या है शास्त्रों के पन्नों से बाहर निकाल कर बताते हैं कि अगर हमें भक्ति योग क्योंकि भगवत दीता जो है इस ओल अबाउट वक्ति योग तो भक्ति योग कमें पालूं करना है तो भगवान खुद आए हमको सिखाने के लिए चैतनि महामरभू के रूप में यह भी शा क्रिशनवरणम प्षा किशनम इस बहान का वत्तारोग कर दो तो हम लोगोर फॉर्शनेट हैं हम कितनी४ रॉप लॉप से मिटी में है भगवान कृष्ण और भगवान चैतन्य के केवा सबाव 500 साल पहले भगवान चैतन्य महाप्रभु का अपतरण हुआ और 5000 साल पहले भगवान कृष्ण का तो हमें क्या करना है हमें और भी fortunate बनना है उनके द्वारा बताय हुए बगवाद दीदा का नौलेग जो बगवान ने दिया और चैतने महाप्रभू ने जो संकीर्टन आंदोलन इसका शुभारण किया हमको दोनों का एडवांटेज देना है होल हाटें लिए हमको पार्टिसिपेट करना है और बहुत आसान है चैतने महाप्रभू ने केवल पांच चीज़े करने को बोला बोले बस ये पांच चीज़े कीजिए तो क्या कर सकते हैं हम जो मानव जीवन का उद्धिश है भनवत प्राक्ति उसको हम बहुत आसानी से कर सकते हैं पांच चीज़े क्या है पहला है सादू संग क्या है पहला सादू संग मतला बक्तों का संग कीजिए इसलिए आपको जो कॉल आता है शनिवार को रविवार को हरे कृष्णा आप आएंगे ने आएंगे सेशन में क्यों आता है सादू संग के लिए आईए बक्तों के संग में जैसे लुभा जो होता है पारस्मणी ते स्टोन के कॉंटेक्ट में आया है तो क्या बन जाता है सोना वैसे ही हमारी प्रेजेंट अवस्था में हम क्या है हम जंग लगए लोहा है नहीं लोहा है जिंदगी तो क्या होता है उसको इसमें कनवर्ट करने के लिए पारस मणी में एक्जमपल आता है ऐसे कि मैगनेट है अगर लोहे पे बहुत जंग होती है ना तो उसको मैगनेट से क्या नहीं होता है अभी हमें भगवान से अट्रेक्शन क्यों नहीं है अभी तो नहीं है हमको अभी अगर किसी को दो घंटे हम मूवी प्लैक्स में बिठा दे हैं तो लोग इत्ता हम आराम से बैठ जाएंगे है की नहीं लेकिन मंदिर के लिए खॉल करना पड़ता है आएंगे नहीं आएंगे पिर आपको बहुत आनंद आएगा इस पॉइंट इंट्रेक्शन होगा हमें भगवान से पहला है साधु संग के संग में आएंगे क्या होगा भजन क्रिया क्या होगा ? भजन ख्रिरा मतला भगवान के नाम का जब अब यह स्टार्ट इकरने वाले इन सबूत करेंगु कि आपन पास्मिंबर का दू आप से हॉलिवॉड वॉलिवॉड इपलिपस्की बात तो नहीं करेंगे गरेंगे करेट कि वहाँ से क्या करेंगे भागवथ चर्चा क्या करेंगे भागवथ श्रमण क्या बुलते हैं और हो चौता है श्री विग्रह सेवन क्या है lg Alors सेवन मतलब हमें अपने घर पर भी ऐसे आप मंदिर आते हैं तो आपको सब का फाइदा दल रहा देखिए आप मंदिर आए आपने दर्शन किया वो श्री विग्रहे है अर्च विग्रहे है इसको लोग बूर्थी बोलते हैं बूर्थी एक अच्छा शब्द नहीं है it's not very respectful word बूर्थी अर्च विग्रहा जिसकी हम अर्च ना करते हैं आराद ना करते हैं तो उसका हमें क्या मिलता है लाब मिलता है इसलिए आप अपने घर पर भी भगवान के विग्रहे को इस्थापित कर सकते हैं रड़ू पाल्जी बोले सकते हैं आप जन्मास्ट में आ रही है उनकी आप आ पांच्वा है मतुरा वास व्रिंदावन वास क्या है पांच्वा मतुरा व्रिंदावन रोगे jut it और देखा जाए तो इतने बड़े जो ये लेंड है इसका एक छोटा सा हिस्सा मंदिर है भगवान ने प्रैक्टिकर ही देखा जाए तो बहुत छोटा हिस्सा उपपाई किया है बाकि इससा तो हम लोग यूज कर रहे हैं लेकर हम ऐसा नहीं बोलते हैं कि हमारे घर में मंदि करिए क्या हां हम कहां रहते हैं यह भगवान का है यह जो घर है भगवान का है यह मंदिर है उन्होंने हमको यह वाला कमरा मुझे रहने को दिया है यह वाला कमरा बच्चों को रहने को दिया है तो मंदिर में हमारा घर है तो देखिए हमारा घर क्या बन जाता है रिंदाव यह पांग चीजे हमें करनी हैं बस और अगर हम ऐसा करते हैं तो हम जीवन की सरवोच सिद्धी उसको हम प्राफ कर सकते हैं अपने मानग जीवन को हम साथ तक कर सकते हैं अगर यह चूट गया ना सादू संग तो जिंदगी का ढंग और रंग दोना चेंज हो जाएगा सादू संग नहीं शूटना है सादू संग करेंगे तक तक हमारी माला कैसे घुमेगी ऐसे अंदर की तरफ हरे क्रिष्ण हरे क्रिष्ण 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे हरे और सादू संग चूट गया ना त समय स्चिर्ग तो पेंगा। समय है नॅ? यह वाली हमस्तु न? वाली वसमें डुपाइ हुंगा याम। आगे साधी आगे से आगे से मक्ति तुपी। आगे से मटे दू? से भूर्णे, साधुसाग नहीं सोड़ना हैं नहीं आल्राइट। आप सभी ने इतना समय दिया उसके लिए Hare Krishna